आप राशन कार्ड में किसी नए मेंबर अपने परिवार के सदस्य का नाम जुड़वाए हैं, ऐड करवाए हैं तो उसकी आवेदन की स्थिति क्या है, नाम जुड़ गया है या नहीं जुड़ा हुआ है, क्या प्रक्रिया चल रही, कैसे आप चेक करेंगे। आपको करना क्या है, पुरान पुराना वाला mera ration app आपके पास है तो उसको आपको खोल लेना है। यहाँ हिंदी इंग्लिश का चुनाव कर लेना है अपने भाषा का। इस तरह का न्यू इंटरफेस खुल जाएगा। आपको आधार सीडिंग पे क्लिक करना है। video को स्किप नहीं करना है दोस्तों, दो तीन ट्रिक मैं आपको बताऊंगा और आसान। यहाँ आपको राशन कार्ड संख्या या आधार नंबर किसी मेंबर का डाल देना है। आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ आपको मालूम हो जाएगा कि उनका नाम जुड़ा या नहीं। जो पहले से जुड़ा है वह तो शो करेगा। यदि आप इसको प्ले स्टोर से अपडेट कर लिए हैं तो यह mera ration 2.0 के नाम से आ गया है। इस तरह का इंटरफेस खुलेगा दोस्तों। फिर इसके बाद न्यू इंटरफेस खुल के आपके सामने आ जाएगा। यहाँ भी आपको भाषा का चुनाव कर लेना है। देन अपना मोबाइल नंबर डाल करके गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। मोबाइल नंबर डाल के ओटीपी डाल के एक एम पिन आपको सेट कर लेना है। कैप्चा को डाल देना है। लॉगिन विथ ओटीपी पे क्लिक करना है। यहाँ देखिए बहुत सारा ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से भी आप ट्रैक स्टेटस को चेक कर सकते हैं। यहाँ देखिए लिखा हुआ है track status, track my ration card. यहाँ देखिए कि आप देख सकते हैं। और इसके बाद एक आइडिया मैं आपको और बताता हूँ। गूगल पे जाना है, N F S A G O V dot in click करना है। इतना करने के बाद ration card details on state U T portals, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल जाएगा। यदि आपको पॉपअप आता है एक्सेप्ट ऑल कुकीज़ का तो उसको एक्सेप्ट कर लीजिएगा और इसको डेस्कटॉप वर्जन में कन्वर्ट कर लेना है। चलिए हम यहाँ डेस्कटॉप साइड में कन्वर्ट कर लेते हैं। यहाँ देखिए ऑल स्टेट आ जाएगा जितने जितने भी इंडिया में है। यहाँ आप देख सकते हैं अंडमान निकोबार, जम्मू एंड कश्मीर, इसके बाद बहुत सारा है, झारखंड है, लक्षद्वीप, मणिपुर, नागालैंड, पंजाब, तमिलनाडु। चलिए हम उत्तर प्रदेश का आपको चेक करके बताते हैं। आइडिया सेम है दोस्तों, किसी राज्य से आप बिलोंग करते हो। ओके पर क्लिक करना है। जैसे आप ओके पर क्लिक करेंगे, यहाँ देखिए इसको पॉपअप को क्रॉस पे क्लिक करके हटा देना है। देन स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है। यहाँ देखिए बहुत ऑप्शन है। यदि आप नया राशन कार्ड भी अप्लाई किए हैं, नाम ऐड करवाए हैं, दोनों प्रोसेस में एक ही प्रक्रिया है। राशन कार्ड आवेदन की स्थिति पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, राशन कार्ड आवेदन की स्थिति, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया इंटरफेस खुल जाएगा। आपके राशन कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक हो उसको आपको राशन कार्ड संख्या डालना है। या राशन कार्ड संख्या नहीं मालूम है तो संदर्भ आईडी मतलब एक रेफरेंस नंबर आपको मिला होगा जब आप नया राशन कार्ड अप्लाई किए होंगे या फिर नया नाम ऐड करवाए होंगे, उसको यहाँ डाल देना है। कैप्चा को मेंशन करना है। आवेदन स्थिति हो तो ओटीपी प्राप्त करें। ओटीपी पर जैसे आप क्लिक करेंगे आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर सिक्स डिजिट का ओटीपी सेंड किया जाएगा। देन ओटीपी सेंड करेंगे और फिर आपका ऑप्शन खुल जाएगा और आप स्थिति देख सकते हैं कि जुड़ा है या नहीं जुड़ा है या नए राशन कार्ड की क्या स्थिति है। दूसरे प्रोसेस में राशन कार्ड की पात्रता सूची में खोजे पर आपको क्लिक करना है।
जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ भी सेम प्रोसेस है, आपको अपना राशन कार्ड संख्या डालना है, कैप्चा को कैप्चा ब्रैकेट में इनपुट करना है, ओटीपी प्राप्त करके आप आवेदन की स्थिति।